Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो class 12th UP board वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा कि आपको सामान्य हिंदी, जी हाँ, आपको अपने हिंदी के पेपर की तैयारी कैसे करनी है। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। मतलब आपने अगर कुछ भी नहीं करा है तो आप वीडियो को देखोगे तो आप अच्छे से कर पाओगे। ठीक है, और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ठीक है, तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं कि हिंदी के पेपर में हमें सबसे पहले क्या करना है। तो आपको देखिए, सबसे पहले आपको जो तैयारी करनी है हिंदी के पेपर की, तो आपको सबसे पहले jivan parichay या फिर मैं बोलूँ साहित्यिक परिचय, यहाँ पर हेडिंग लिख रही है jivan parichay या फिर इसको हम साहित्यिक परिचय भी बोल सकते हैं। तो jivan parichay या साहित्यिक परिचय आपको तैयार करने हैं। अब वो दो तरीके के हैं। ठीक है, अब दो तरीके के कैसे हैं तो देखो, सबसे पहला होगा कि एक, एक तो देगा लेखक का परिचय, किसका, एक तो लेखक का jivan parichay और साहित्यिक परिचय लिखना होगा, और एक कवि का लिखना होगा साहित्यिक परिचय। तो लेखक का और कवि। अब देखो यहाँ पर ये लिख रहे हैं तीनों लेखक और ये लिख रहे हैं तीनों कवि। तो देखिए ध्यान से, सबसे पहले प्रेफरेंस में तो मैं, मैंने प्रेफरेंस में रखा है कि आपको सबसे पहले किसका करना है। तो सबसे पहले नंबर पे जिसके सबसे ज़्यादा चांसेस हैं वो है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी। जी हाँ, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का हर साल आता है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको करना है। सेकंड नंबर पे आपको करना है वासुदेव शरण अग्रवाल का, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और थर्ड नंबर पे आता है प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का। तो ये जो तीन है, तीनों हैं, ये लगातार पिछली साल भी आए थे और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आपको इसके एक jivan parichay के कितने मार्क्स मिलेंगे, यानी कि आपको सिर्फ लेखक वाले, यानी कि इन तीनों में से कोई एक आ जाएगा। अब आपको एक करना है तो यानी कि आपको three plus two equal to आपको फाइव मार्क्स मिलेंगे। किसके, सिर्फ एक jivan parichay के। jivan parichay कितने करने होते हैं, दो, यानी कि इन तीनों में से किसी आपको एक करना होगा तो पाँच मिलेंगे। अब आ गए ये तीन, अब इन तीनों में से कोई आपको एक पक्का मिल जाएगा जो कि कवि का है। ठीक है, तो कवियों के में से कौन सा करना है आपको, सबसे प-, पहले नंबर पे करना है मैथिली शरण गुप्त का, सेकंड नंबर पे करना है रामधारी सिंह दिनकर का तैयार, और फिर थर्ड नंबर पे करना है सुमित्रा नंदन पंत का। इसके अलावा आपको किसी की करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये पक्का ही आने हैं। अब इसके भी आपको थ्री प्लस टू मार्क्स मिल जाएंगे जो कि फाइव हो जाएंगे। देखो थ्री प्लस टू कैसे है, थ्री प्लस टू है कि उनका jivan parichay लिखना है साहित्यिक परिचय देते हुए और उनकी कृतियाँ लिखनी है। ठीक है, तो देखो पाँच और पाँच यानी कि दस नंबर आपके jivan parichay से ही पक्के हो जाएंगे। देखिए मैं आपको दो हज़ार तेईस के पेपर में भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। देखिए ये है दो हज़ार तेईस का आपका पेपर, ये देखिए दो हज़ार तेईस सामान्य हिंदी का आपका पेपर है और इसमें मैं आपको दिखा दूं कि देखो किस तरीके से आया था। तो देखिए ये रहा क्वेश्चन नंबर पाँच, three plus two is equals to five लिख रहा है। और देखिए यहाँ पे सबसे पहला आया डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी, वासुदेव शरण अग्रवाल और प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। तो देखो ये तीनों ही आ गए हैं। और इधर है रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरण गुप्त और सुमित्रा नंदन पंत। तो देखो ये भी, तो देखो पाँच नंबर, यानी कि इसमें से क्या लग रहा है, एक लेखक का साहित्यिक परिचय, यानी कि इन तीनों में से कोई एक करना है और इन तीनों में से एक करना है। ये कवि हैं और वो लेखक हैं, तो इन तीनों में से कोई एक करना है और इन तीनों में से कोई एक करना है। पाँच नंबर ये देंगे, पाँच नंबर ये देंगे, इस तरीके से आपके दस नंबर पक्के हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको jivan parichay ही तैयार करना है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है आपका सेकंड स्टेप कहानी, कि आपको कहानी बहुत अच्छे से करनी है। आप कहानी कौन कौन सी करनी है उसको भी समझ लो। सबसे फर्स्ट नंबर पे आपको करनी है पंचलाइट, जो कि हमने अपने चैनल पे बहुत अच्छे से करा रखी है। सेकंड नंबर पे करनी है बहादुर, और ये भी बहुत अच्छे से करा रखी है, समझा रखी है, तो अगर नहीं देखी है तो उसको जरूर देख लीजिएगा हिंदी की प्लेलिस्ट में जाके। देखिए बहादुर, पंचलाइट और बहादुर, पहली बात तो इन दोनों में से ही कोई आपको मिल जाएगा, ठीक है। और बाय चांस अगर ये दोनों नहीं मिलती तो आपको ध्रुव यात्रा मिल जाएगी, लेकिन हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ में ये दोनों आपको मिलेंगे अथवा में। तो कहानी कितने नंबर की आती है? कहानी भी आपकी आती है पाँच नंबर की, तो यहाँ पर भी आपके पाँच मार्क्स पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन किस तरीके से आता है। देखिए ध्रुव यात्रा अथवा पंचलाइट कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखो, ठीक है। तो देखो पाँच नंबर मिलेंगे, और अथवा है बहादुर कहानी के प्रकाश पर उद्देश्य उद, के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। तो देखिए यानी कि ये तीन आ गए, तीन में से कोई एक करना था, तो देखिए कितना ईजी है, ठीक है। तो आप इन तीनों कहानियों को अच्छे से तैयार कर सकते हैं और अस्सी शब्दों में कम से कम लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अधिक अस्सी शब्द लिखने हैं, उससे कम नहीं लिखना, उससे मतलब ज़्यादा नहीं लिखना है। नेक्स्ट है खंड काव्य। अब देखो मैं आपको खंड काव्य के बारे में समझा दूं कि जो कुछ सिटीज़ के लिए गिना चुना होता है, जैसे हमारे यहाँ मथुरा में खंड काव्य जो है वो रश्मि रथी है, ठीक है। अब आपका कोई अगर और अदर सिटी आती है तो उसके लिए खंड काव्य अलग होगा, वो सबको स्कूलों में बता रखा होगा। तो जिसका रश्मि रथी है वो रश्मि रथी करे, ठीक है। अब रश्मि रथी में क्वेश्चन क्या आता है, तो देखो ये इतने सारे खंड काव्य हैं, है ना, सबकी सिटीज़ के हिसाब से। तो देखो मथुरा के लिए जो है वो रश्मिरथी खंड काव्य के आधार पर श्री कृष्ण का चरित्रांकन कीजिए, ठीक है। और बाकी जो भी हैं वो अपने आप जानते हो, आपको कैसे पता करना है स्कूल में, ठीक है। और रश्मिरथी खंड काव्य के द्वितीय सर्ग की कथा वस्तु अपने शब्दों में लिखिए। तो रश्मिरथी खंड काव्य के आधार पर श्री कृष्ण का, मतलब श्री कृष्ण और अर्जुन के बारे में आपको पढ़ना है बेसिकली, श्री कृष्ण और कर्ण के बारे में, सॉरी। और इसी के इसी में से सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। इसी में से आपको सब कुछ आ जाएगा और आपके खंड काव्य के पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। देखिए मैं आपको खंड काव्य के बारे में बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता है कि आप किसी अदर, आप किसी अदर सिटी से हैं मथुरा के अलावा और आपको नहीं पता है कि आपके में कौन सा है, तो देखिए यहाँ पर है सबसे पहले आलोक व्रत खंड काव्य। देखिए ये इलाहाबाद, सहारनपुर, अलीगढ़, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, मिर्जापुर, सीतापुर तथा सोनभद्र जनपदों के लिए है, ठीक है। तो सबके लिए देखो अलग अलग है। अब मैं आपको नेक्स्ट दिखाता हूँ, नेक्स्ट कौन सा है। तो देखिए नेक्स्ट है श्रवण कुमार। अब श्रवण कुमार कहाँ के लिए देखो, देखो मेरठ, आजमगढ़, बस्ती, रायबरेली, है ना, ये देखो इतने सारे आ रहे हैं इन सब के लिए। अगर इनमें से कोई आपका है तो आप उसे कर सकते हैं। उसके बाद में है त्यागपति। तो देखो त्यागपति के लिए भी क्या है, आगरा, गोरखपुर, है ना, ये सारे, ये सारी जगह हैं, ये सारे जनपद हैं, ठीक है। और उसके बाद में आ गया मुक्ति, मुक्ति यज्ञ। तो देखो मुक्ति यज्ञ के लिए भी अलग अलग सिटीज़ दे रखी हैं, है ना। अब आती है बात रश्मि रथी की। तो देखो रश्मि रथी जो है वो हमारे मथुरा इसमें गिरा, मुजफ्फरनगर, बुलंदशहर और मथुरा और वाराणसी, फतेहपुर, ठीक है। तो ये हमारे रश्मि रथी की बात हो गई। तो इस तरीके से आप अपना देख सकते हैं और अपना तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा खंडकाव्य भी हो गया। इसके बाद में आता है आपका दो दो नंबर का, ये दो नंबर के आएंगे, ये दो नंबर के आएंगे और ये दो नंबर के आएंगे, यानी कि छः नंबर का। ये पाँच नंबर का हो गया और ये छः नंबर के रस, अलंकार व छंद। मतलब ये गिनी चुनी चीज़ें बता रहा हूँ कि ये तो आपको मतलब सबसे पहले तैयार करनी है, क्योंकि ये तो पक्का ही आती हैं और ये गिनी चुनी आती हैं। देखिए लास्ट में आपको अगर समझाऊँ तो देखिए ये रस तो इस तरीके से आता है, श्रृंगार रस अथवा करुण रस रस का स्थायी भाव बताते हुए उसका एक उदाहरण लिखिए। तो देखो रस आपको बताना है, कोई एक बताना है, इनमें से भी कोई एक बताना है, और गिने चुने आपको चार करने होंगे, श्रृंगार रस, करुण रस, है ना, और बाकी मैं चैनल पे करा दूंगा क्योंकि मैंने अलंकार तो करा दिया, रस रह गया बस, ठीक है। तो देखो दो नंबर आपके इसमें पक्के हो जाएंगे, अलंकार मैंने आपको करा दिया, अलंकार में आपके दो नंबर पक्के हो जाएंगे, कर लीजिए वीडियो में जाके। उसके बाद दोहा छंद या सोरठा छंद, छंद, तो ये देखो दो दो यानी कि छः नंबर आपके इसमें पक्के हो जाएंगे, जो कि पक्का ही आते हैं गिने चुने, ठीक है। उसके बाद है पत्र, पत्र भी मैंने आपको चार, दो वीडियोज़ में चार पत्र कर रखे हैं, अगर वो नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाके जरूर देख लीजिएगा, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर साल वो आते हैं, ठीक है। तो पत्र में भी आपके कितने नंबर पक्के हो जाएंगे, पत्र में भी छः नंबर पक्के हो जाएंगे। देखिए दो प्लस चार, छः नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। और लास्ट आता है हमारा अपनी भाषा शैली में निबंध, जो कि सात प्लस दो नौ नंबर का होता है। कितने नंबर का, नौ नंबर का। तो मैंने आपको नंबर गेनिंग चीज़ें बताई हैं, क्या बताई हैं, नंबर गेनिंग चीज़ें बताई हैं कि आपको सबसे पहले ये करनी है, ठीक है। तो देखिए निबंध, अब निबंध में क्या करना है, देखो फर्स्ट भारत में कृषि क्रांति है ना, भारत में कृषि क्रांति के भारत में मतलब कृषि के बारे में, किसान के बारे में कुछ भी आ जाए उसको तैयार करना है अच्छे से। नेक्स्ट सेकंड नंबर पर, ये फर्स्ट नंबर पर है ना, सेकंड नंबर पर्यावरण प्रदूषण, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड नंबर पे इंटरनेट की शैक्षिक उपयोगिता, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरा प्रिय साहित्यकार, ठीक है, तो ये मेरा प्रिय साहित्यकार जो है वो मुंशी प्रेमचंद्र जी के बारे में ज़्यादा है, तो उसे कर लीजिएगा। और लास्ट है भारत में आतंकवाद, इनमें से कोई मतलब इनको कर जाइए पांचों को बहुत अच्छे से, और इनमें से कोई ना कोई एक फंस जाएगा, मतलब दो तीन कर लो, उसमें से कोई ना कोई एक पक्का फंस जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने आपको ये टॉपिक बता दिए। उसके अलावा आप क्या क्या बचता है, तो उसके अलावा अगर मैं पेपर में आपको दिखाऊँ और समझाऊं कि सबसे पहले देखो पाँच नंबर के आपको क्या करने हैं, एमसीक्यू करने हैं। पाँच नंबर के आपके आएंगे एमसीक्यूज, ठीक है। उन एमसीक्यूज को करो गद्य वाले, ठीक है। गद्य वाले एमसीक्यूज करने के बाद आपको क्या मिलेगा, गद्य वाले एमसीक्यूज करने के बाद आपको मिलेगा एक गद्यांश, और गद्यांश होगा उसको आपको क्या कहते हैं उसको पढ़ना है, उसके ऊपर प्रश्न दिए जाएंगे पाँच, और आपके क्या कहते हैं दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा, तो दस नंबर आपको मिल जाएंगे। देखिए ये रहा पाँच दूनी दस, ठीक है। सेम एक पद्यांश आएगा आपके पास, ये पद्यांश, तो पद्यांश को तैयार कर लीजिएगा और उसके क्वेश्चन आंसर कर लीजिएगा, ये भी दस नंबर का हो जाएगा, तो इससे भी आपके पक्के हो जाएंगे। अब आती है बात यहाँ पे संस्कृत में, तो संस्कृत में भी एक गद्यांश आएगा, ठीक है, इसको भी कर लीजिएगा, ठीक है, एक गद्यांश और श्लोक आएगा। अब आती है देखो ईजी, ईजी ईजी बात बताता हूँ। देखो मुहावरे और लोकोक्तियाँ, देखो कुछ तो ऐसे होते हैं वो वही बन जाते हैं पेपर में, है ना, भीगी बिल्ली होना, है ना, डरपोक होगा इसका मतलब, है ना। तो इस तरीके से कुछ जिसमें अब देखो एक का अर्थ लिखकर अपने वाक्य में प्रयोग कीजिए, सिर्फ एक का लिखना है आपको, एक दो तीन चार मिले और चार में से सिर्फ एक का करना है। दूध का दूध पानी का पानी करना कितना ईजी है, है ना। तो वाक्य प्रयोग करना है और एक करना है बस आपको। तो मुहावरे मतलब मुहावरे और ये सब चीज़ें हैं जो बहुत ईजी हैं और जो आपको आराम से नंबर गेनिंग करा सकते, नंबर दिला सकते हैं। संधि विच्छेद हो गया, देखिए तीन संधि विच्छेद आए हैं, देखिए तीन नंबर के, कितना ईजी है, है ना। उसके बाद देखिए विभक्ति और वचन आपको पता होना चाहिए, ये हो गया। उसके बाद में देखिए ये शब्द युग्मों का सही सही ये अर्थ है ना, ये भी आते हैं पेपर में, ठीक है। और देखो किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए, है ना, अनेकार्थी शब्द होता है, ठीक है। और उसके बाद एक सही शब्द का चयन करके लिखिए जिसकी भीतर की हवा का तापमान समस्थिर में रखा गया हो, समतापी। इस तरीके से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को यार सब्सक्राइब करिएगा। और अगर कोई भी आपका डाउट रहता है तो कमेंट करके बताइएगा। और किसी भी चीज़ की आप तैयारी नहीं हो रही है अब तो प्लीज़ हेल्प के लिए मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपकी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स और इंग्लिश, हिंदी सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैनल पे जाइए, विजिट करिए, देखिए और पढ़िए, because अब की बार आपको बहुत अच्छे मार्क्स से पास होना है, ठीक है। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।